हमारे सभी वीवर्स का स्वागत है और ये टॉपिक पॉलिटी और एकनॉमी दोनों को जोड़ता है इंट्रेस्टिंग टॉपिक है क्योंकि करेंट अफियर्स का भी मैटर है जी एस्टी कानून बनाने की राजियों की सकती यानि की जो गुड्स एंड सर्विस टेक्स आया था उस पर कौन कानून बना सकता है और ये चर्चा में है क्योंकि सुप्रिम कोट ने कहा है कि लोकतंत्र के लिए जरूरी है सहकारी संगवाद के महत्त को सम्या जाए सहकारी संगवाद यानि कोपरेटिफ फेडरलिजम यानि की संग की भी बात चले और राज की भी बात चले और दोनों के बीची में कॉडिनेशन हो कोपरेशन हो कोलाबोरेशन हो और इसी बात को महत्त को अस्पष्ट करते हुए सुप्रिम कोट ने कहा है एक आदेश में कि संग एव मराज बिधान सभा के पास माल और सेवा कर जिसे आप GST कहते हैं गुड्स एन सर्विस टेक्स उस पर कानून बनाने के लिए एक समान और अद्दूतिय सकती है यानि कि प परिशत की सिफारी से उन पर बाध्यकारी नहीं है अब यह एक ब्राब प्रॉब्लमेटिक बाट है सुप्रिम कोट का जो डिसीजन आया है उसका दुरगामी असर होगा अभी तक हम सभी जानते थे कि जो GST का एक तरह से डिसीजन होता है वो सब पर बाध्यकारी है राजी केंदर भी मान रहे थे केंदर भी मान रहा था मतों का वैलू अलग अलग था एक मामला आया सुप्रिम कोट में और सुप्रिम कोट ने कहा कि जो GSTC यानि गूट्स एंड सर्विस टेक्स का जो रिकमेंडेशन है उसकी जो सिफारिस है वो राज माने चाहें ना माने अब हो सकता है GST एक तरह से उसको रोल आउट करने का ये निर्णाय होगा इसका लोग अलग अलग अर्थ निकालेंगे इसी बात पर आज इस वीडियो में मैं प्रकाश डाल रहा हूं जो कि प्री मेंस सभी कॉम्पटेटिव एक्जाम्स के लिए जरूरी है इस वीडियो म जिसमें कहा गया है कि केंद्र सरकार भारतिय आयातकों पर समुद्री माल के लिए IGST नहीं लगा सकती और IGST क्या होता है Integrated Goods and Service Tax एक राज से दुसरे राज या Export-Import पर लागू होता है IGST सर्वोच न्याले ने कहा है कि माल आयात के मामले में भुकतान किये गए समुद्री माल पर GST आऊसम मैधानिक है सभी को पता है IAG एक तरह से इंटरे स्टेट पर लागू होता है एक राज से दुसरे राज पर और Import-Export में केवल Custom लागू होता है Import Duty या Export Duty यहां पर भारतिय आयात को पर समुद्री माल के लिए IGST नहीं लगा सकता यह सही बात है बिल्कुल यह सुरू से ही था कि जो IGST लगा इंटरे स्टेट में लगेगा एक राज से दुसरे राज में और राज के अंदर जो लगता था SGST और CGST अब सुप्रिम कोट ने कहा है कि जो माल आयात किया जा रहा है समुद्री माल पर जीएष्टी अवैद है और समयधानिक है यह सुप्रिम कोट का कहना है सुप्रिम कोट ने क्या निर्णे दिया है कि GST कानून बनाते समय केंद्र और राज स्वायत, ऑटोनोमस, शोतंत्र, इंडिपेंडेंडेंट और यहां तक कि प्रति अस्पर्धी इकाहियां है प्रति अस्पर्धी इकाहिय मतलब competitive unit, यानि एक दूसरे से जो compete करते हैं, कौन? केंद्र और राज एक दूसरे से compete कर रहे हैं, देखिए बात, केंद्र और राज दोनों स्वायत है, मतलब की एक तरह से autonomous है, अपना खुद का rules regulations बना सकते हैं, सोतंत्र हैं, और यहां तक कि प् संगवाद को कठोर संगवाद की तरह माना जाता है, है न, marble cake इसको बोलते हैं, तो एक इकरत दृष्टिकोन एक तरह से नहीं होना चाहिए, GST परिशत की जो सिफारिस है, आपको पता है, एक समयधानिक बोड़ी है, GST के संपुर्ण मामलों पर निर्ड़े लेने के लिए एक कॉंसील है, जिसका नाम है GST कॉंसील, यानि Goods and Service Tax कॉंसील, जिसका प्रावधान समयधान के रुछेद 279A में है, अब उसका जो रेकमेंडेशन आता है, और GST का चेर कौन करता है, तो केंद्रिये वित मंत्री करते हैं, और राज के सभी वित मंत्री या revenue minister उसके member होते फैसला लिया जा रहा है, लेकिन अब क्या कह रहा है, कि उसका जो सिफारी से GST का recommendation है, वो संग और राज्यों को सामिल करते हुए एक सहयोगी संबाद का उधारन प्रस्तूत करती है, ये सिफारी से recommendation है, यानि अनुसंस नात्मक है, ये मत्र अनुसंसा है, recommendation है, चाहिए तो माने, न चाहिए तो न माने, इस तरह की बात है, अब न माने तो क्या होगा, एक तरह से GST के लिए बहुत बुरा परभाव हो सकता है, मैं सुप्रिम कोट के निर्ने के इतर बात कर रहा हूं, सब राज कहेगा, कि मैं GST की बात नहीं मानूँगा, तो फिर GST एक तरह से खा GST पर कानून बनाने का इक्वल पावर है, समान सकती है, अता है इन कानूनों को बाधकारी अगर आप बना देंगे, तो राज कोसिये संगवाद, जिसे कहाते हैं, फेडरल, फिसकल फेडरलिजम बाधित होगा, ये सुप्रिम कोट कह रहा है, कि आप बाधकारी जहां जिया गया है कि समिधान का अनुछेद 246A, जो राज्यों को GST के समंद में कानून माने की सकती देता है, संग और राज्यों को समान इकाई मानता है, इक्वल, यानि दोनों कानून बना सकता है, और दोनों का कानून थोड़ा अलग भी हो सकता है, जब समान पावर है तो, यह important बात समझना है, GST पर कानून बनाने के लिए केंद्र और राज्यों को एक साथ सकती प्रतान करता है, और जो अनुछेद 246A, और अनुछेद 279A, GST परिशत के गठन में यह बताता है, कि न तो केंद्र और नहीं राज्यों वास्तों में एक दूसरे पर निर्भर है, यह सुप्रिम कोट के डिसीजन में आया है, कि 279 एक दूसरे पर निर्भर नहीं है, यानि जो GST एक्ट है 2017 का, ऐसा कोई प्रावधान नहीं है, जो उन इस्तितियों से निपट सके, जहां केंद्र और राज्यों बनाये गए कानूनों के बीच, तकरा होने पर GST परिशत उ से किया जाए, ऐसा कोई मंच ही नहीं है, GSTC ऐसा नहीं कर सकती, कि उन्हें सलाह दो, कि तुम ये करो, ये ना करो, ऐसा कहा गया है, कि एक्ट में ही ऐसा कोई प्रावधान नहीं है, तो ये समझना है इस बात को, क्योंकि ये माइल स्टोन फैसला है, बहुत बरा फैसला है, जहाँ पर कह रहा है सुप्रीम कोट, कि ये जो सीफारी से हैं, वे सीफारी से बाध्यकारी नहीं है, बैंडिंग नहीं है, चाहे तो राज अपना अलग कानून बना सकता है, सेपरेट भीव ले सकता है, तो फिर GSTC का क्या होगा, ये देखने वाली बात होगी, क्योंकि य दिसीजन लेटेस्ट है, जैस्टिस चंदरचूर का, अब ये भी कभी कई पूशता है कि सहकारी संगवाद क्या है, जिसे कोपरेटिव फेडरलिजम कहते हैं, प्रतियस परधी संगवाद क्या है, जहाँ पर किंद्र और राज और राज आपस में प्रतियस परदा, यानि क उसरे को सहयोग कर रहे हैं, कोपरेटिफ फेडरलिजम कहता है कि केंदर और राज दोनों मिलकर फेडरलिजम को सेट अप कर रहे हैं, फेडरल बेवस्ता को बना रहा है, और दोनों के बीच में कॉडिनेशन, कोपरेशन, कोलाबोरेशन और डायलोग बहुत ही जरूरी है, के लिए एक महत्वपुर्न उपकर्ण है शंग और राज शमय धानिक रूप से समिधान की अनुसुची seven यानि जो seven sydul में है जिसमें शक्तियों का बटवारा है सेवह सी डूल में है स्क्तियों का बटवारा जिसमें की संग सुची है यानि की यूनियन लिष्ट, एस्टेट लिष्ट, कनकरेंट लिष्ट ये एक दूसरे के साथ सहयोग के लिए बाद है कभी एकला चलो की बात नहीं हो सकती कि संह अलग अपना काम कर रहा है राज अलग काम कर सकता है ये ठीक है कि भारतिय समिधान ब्यवस्था के त institutionalism है कि cooperative संगवाद होना चाहिए cooperative federalism होना चाहिए यही है यानि दोनों के बीच लगाता डैलोग हो वारता हो शहयोग हो cooperation हो यह बात है अब आप समझ यह तो फिर cooperative federalism तो समझ गए अब पर्तियस पर्धी क्या competition भी करना है competitive federalism क्या है तो केंद्र और राजसरकार के बीच जो संबंध है वो उधरवाधार होते है cooperative federalism में मतलब जैसे को हमने cooperative में बताया था कि horizontal है 36 है अब जो competitive federalism है यहाँ पर vertical है संबंध दोनों में अंतर है सभी राजसरकारों के बीच परस पर जो है इस तरह का संबंध होता है केंद्र और राजसरकारों के बीच उधरवाधार होते हैं जबकि cooperative federalism में जैसे मैंने बताया 1990 के दसक में नई आर्थिक निती आई liberalization, privatization, globalization, globalization जिसे LPG कहते हैं राव मनमोहन मोडल सभी लोग जानते हैं और आर्थिक नितियों को नया बल मिला इसे new economic policy कहा गया NEP नई आर्थिक निती और इसके बाद राजियों के बीच आपस में और केंद्र और राज के बीच में एक परती असपर्दी संगवाद का विचार का बल मिला आप देखते हैं गुजरात कितना progress किया और महराष्ट्रा किया करनाटका किया और कई राज पीछे छूट गया जैसे बिहार, उतर परदेश, बिमारू इस्टेट भी एक तरह से सरकास्टिक लागे मज़ में कहा जाने लगा, हर राज नई आर्थिक नीतियों के महाल में आगे बरने का प्रयास किया, और केंद्र का भी सपोर्ट मिला, कई राज आगे निकल गया, कई राज पीछे छूट गया, यह आप देखे होंगे, बिहार में इंडर्श्री क्यों नहीं है, जबकि अन राजो में इंडर्श्री का भरमार हो गया, जैसे महाराष्ट्रा में, 1991 के बाद महाराष्ट्रा में अनेक इंडर्श्रियल यूनिट लगे, आपको करनाटका में लगा, सब जगह लगा, गुरगाओं, हर्याना वगरा में लग वहीं बिहार, यूपी, यह सब पीछे छूट गया, यह समझना होगा, क्योंकि competitive federalism की बात हो रही है, कौन कितनी मेहनत कर रहा है, नपे के दसक में यह सुरू हुआ, एक मुक्त बाजार अर्थवेवस्ता, जैसे कहते है free market economy, राजो की जो नीधी है, यानि उनका जो resource है, उ पाधार और उनके तुलनात्मक लाब सभी परतियस पर्धा की भावना को बढ़ावा देते हैं, हाला कि बढ़ते बैस्वी करन ने जिस तरह से globalization हुआ, राजो की बीच मौझूदा और संतुलन को बढ़ा दिया, श्वभावी कृप से है, गुजरात, महराष्टा, करनाटक और कई दर्षिन के राज, बिहार से कई गुना आगे हो गया, क्यों? क्योंकि ये competition और महौल भी चाहिए competition का सबसे बड़ी बात है, आज बिहार में जो industry लगाने का news आप सुन रहे हैं, अभी तो आप कितना दसक बीच गया, 90 का दसक, 2001 का दसक, 2011 का दसक, 3 दसक बाद, अब कोशिस हो रहे है कि बिहार में industry लगाया जाए, अब हो रही है, जबकि उसी समय गुजरात, महराष्ट बहुत आगे हो चुके थे, तो असमानता तो आएगा, inequality तो आएगा, ये कैसे हुआ? competitive federalism से हुआ, क्योंकि राज compete कर रहे हैं एक दूसरे से, और इसी का नाम है competitive federalism, य आज एक दूसरे के साथ समबाद कर रहा है, समनवे कर रहा है, वारता कर रहा है, ये जरूरी है, ये समयधानिक mandate है, और लेकिस समिधान मना नहीं करता है कि तुम competition ना करो, करो, जो तुम्हरा resource है, अब किसी के पास समुद्र है, जैसे महाराष्टरा के पास, definitely एक बहुत ब नामी है, कहां मार्केट को बहतर जगह मिल रहा है, वहाँ पर वो बसेगा, और वहाँ एक तरह से industry का development होगा, तो ये important है, समझना, परतियस परधात्मक संगवाद में, राज्यों को लाव के लिए आपस में, और केंदर के साथ भी परतियस परधा करने के आव सकता होती है, यही बात, जस्टिस चंदरचूर ने इस decision में कहा है, कि GSTC की सिफारिसे binding नहीं है, क्यों, क्योंकि अगर चाहे राज, तो GSTC सिफारिस के इतर भी अपना separate कानून बना सकता है, अस्परधा कर सकता है, ये बात उन्होंने कहा है, कि कोई ज़रूरी नहीं है, कि जो सिफारि किया वही माना जाए, एक competitive federalism है, जस्टिस चंदरचूर का जो फैसला है, और बहुत ही बुद्धिजिवी सुप्रीम कोट के जज है, उन्होंने इस बात को पुना बल दिया है, और ये परिक्षा के लिए बहुत महत पुर्ण हो गया है, खासकर मेंस के लिए, कि students त्यार कर कि competitive federalism क्या है, अपर ये पहला line वही कहता है, कि जो competitive federalism में राजयों को लाव के लिए, विहार को लाव कैसे मिले, महाराल्स्टा को कैसे मिले, इसके लिए आपस में एक राज, दुसरे राज से competition कर रहे हैं, और केंदर के साथ भी competition कर रहा है, अब भिहार कर सकता है कि हम GHSC इसकी बात नहीं मानेंगे बंगाल का सकता है और आप बात है नहीं कर सकते धन और निवेश को आकरशित करने के लिए राज एक दुसरे के साथ प्रतिसपर्धा करते हैं कैसे हमारे हां इंवेस्टमेंट आए कैसे फॉरें डारेक्ट इंवेस्टमेंट एवडी आई आए इसक लिए लगातार राज कंपेंड करते हैं कॉम्पेटिशन करते हैं और प्रसासनिक दक्षता में सुधार कर विकासात्म कदिविधियों को बढ़ावा देते हैं अब परदी संगवाद भारतिय समिधान की मूल सरणरचना का हिस्सा नहीं है बलकि यह एक्जिक्यूटिव पा परदी समिधान की बात नहीं कहता है तब यह कैसे आया यह एक्जिक्यूटिव पावर के एक्सरसाइज से आ रहा है कि हम कॉम्पेटिशन करेंगे यही कारण है इस कॉम्पेटिशन में कई राज पीछे रह गये और कई राज बहुत आगे चल गये इसलिए वर्टिकल बन आपको अलग-अलग देखेगा अब बिहार पीछे रह गया उडिशा से उतर प्रदेश और कई राज आगे बढ़ गये हैं तो कम्पेटिशन हो रहा है आप थोरा सा बस्तू और सेवाकर की बात कर लें आप जिसे कहते हैं गुट्स एन सर्विस टैक्स अब जिएस्टी क्य क्या है तो टैक्स बिहार में लगेगा क्योंकि यह गंतब आधारित डेस्टीनेशन-बेस टैक्स है महाराश्ट्य पर नहीं लगेगा क्योंकि वह स्टाटिंग पॉइंड पॉइंड यानि देस्टीनेशन पॉइंट पर लगता है और मुल्यबर्धन पर वेइलू एडिश मुंगेर में जा रहा है तब वहां पर S GST भी लगेगा और C GST भी लगेगा इस तरह का बात है पूरे देश का system है अपर text tax है indirect tax सभी को जांते हैं कि पहले वैट था sales tax था service tax था अनेक कर थे कैसे cutting इफेक्ट था tax for tax और उसको खत्म करने के लिए goods and service tax आया और वो indirect tax और सभी GST मामलों पर फैसला लेने के लिए एक समिधानिक बोडी बना जिसका प्रावधान है समिधान में 279A जिसे आप बस्तु और सेवा कर परिशद गूट्स एंड सर्विस टैक्स कॉंसिल करते हैं और GST की समद्ध में हर निर्णे लेती है कितना टैक्स होगा क्या टैक् निर्णे GST के तहट उन प्रावधानों के परिद्रिश्य को बदल सकता है जो नियाइक समिधा के अधीन है बड़ा निर्णे है कि GST की सिफारी से बाध्यकारी नहीं है अब इन प्रावधान का जो बैक्ग्राउंड है उसको चेंज कर सकता है अब तक सब लोग जानते थे कि GST जो ने कह दिया वही मानना परेगा लेकिन अब ऐसा नहीं है और नियाले ने असपश्ट रूप से कहा है कि GST परिशत की सिफारी सो का केवल प्रेरक मुल है आपके सामने एक गाइडलाइन है प्रेरक मुल मतलब एक गाइडलाइन है प्रावधानों के लिए एक बेव इस टॉपिक को मैं विद्यार्चियों के समक्स लाया हूँ यह पॉलिटी और एकनौमी दोनों को जो रहा है समयधानिक प्रावधान भी है और एकनौमी का भी मैटर है और यह कोपरेटिव फेडरलिजम इन सब से जूरता है और टैक्स रिफॉर्म का यह मुद्दा है एक यह सरकार इसके लिए समिधान में सोधन करेगी यह पार्लियमेंट कोई लौ बनाएगा यह आने वाले समय में पता चलेगा फिलहाल एक संसे की इस्तितों बन गई है कि जीएश्टी परिशत की सिफारी से अगर राज मानना बंद कर दे तो फिर आगे का रास्ता क्या क्या क जिसे टाइमस ओफ इंडिया और हिंदू में जो कहता है कि इस पर तुरंद सरकार को ध्यान देना चाहिए और यह फैसला जश्टीश चंद्रचूर का है और बहुत लैंड मार्क फैसला है बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को ज़रूर इसे शेर कीजिए अपने दोस